थाना सादुल्ला नगर के ग्राम पंचायत नेवादा में गांव के पूर्व में शनिवार की सुबह गन्ना काट रहे बिहारी मजदूरों ने तापने के लिए सड़क पर पड़े पुआल को उठाया तो पुआल के नीचे एक विवाहित महिला का शव पड़ा हुआ था। तभी मजदूरों ने इसकी सूचना ग्राम प्रधान को दी। ग्राम प्रधान के इस घटना की सूचना पुलिस को दी। सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने पुआल को हटवाया और जांच शुरू कर दी। मामला उत्तर प्रदेश के जनपद बलरामपुर का है, जहां पुआल के नीचे एक विवाहित महिला का शव मिलने से लोगों में डर का माहौल पैदा हो गया है। मृतका की पहचान 25 वर्ष मोमिना पत्नी जावेद अहमद पुत्र बैतुल्ला निवासी ग्राम मानीगढ़ा थाना सादुल्ला नगर के रूप में हुई है। जानकारी के अनुसार मोमिना व जावेद ने लगभग डेढ़ वर्ष पूर्व कोर्ट मैरिज की थी और वे लखनऊ में रहते थे, जहां छह माह पूर्व मोमिना ने एक बेटी को जन्म दिया, जिसके बाद पति पत्नी में अनबन होने के कारण मोमिना दो माह से अपने मायके में ही रह रही थी। गुरुवार की रात लगभग सात बजे के करीब पति जावेद ने मोमिना को फोन कर गांव के पूरब दिशा में लिप्टिस के बाग में आने को कहा। मोमिना पति से मिलने चली गई। करीब आधे घंटे बाद मोमिना व जावेद का फोन बंद हो गया। मायके वालों ने मोमिना को इधर उधर ढूंढा, परंतु कुछ पता न चला। इसी बीच जावेद ने ससुराल जाकर कहा, परेशान मत हो, मैं मोमिना को ढूंढ लूंगा। शुक्रवार की रात ससुराल में ही रहा और शनिवार की सुबह बिना किसी को बताए ससुराल से फरार हो गया। शनिवार की सुबह ही मृतका की लाश मिली। मृतका की मां रजिया की तहरीर पर जब पति जावेद अहमद व सास के विरुद्ध मुकदमा पंजीकृत कर मामले की जांच की जा रही है। क्षेत्राधिकारी राधा रमन सिंह ने बताया कि लाश को कब्जे में लेकर पीएम के लिए भेज दिया गया है।
आज दिनांक 26 बारह 2020 को थाना सादुल्ला नगर में ग्राम नेवादा के पास एक महिला का शव मिला, जिसकी शिनाख्त मोबिना पुत्री दिलशाद उम्र 24 वर्ष के रूप में हुई। मृतका के परिजनों ने बताया कि मृतका की शादी फरवरी 2019 में हुई थी और मृतका का उसके पति के साथ दहेज को लेकर विवाद चल रहा था। उसके पति के द्वारा ही उसकी हत्या की गई है। मृतका के शव को कब्जा पुलिस लेकर आवश्यक विधिक कार्रवाई की जा रही है।